Assalamu alaikum my dear students. I am Tauseef sir, your SST teacher. I hope you are all doing well. My dear students, as you all know, हम पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर एट जियोग्राफी से Indian climate vegetation and wild life. हमने ऑलरेडी क्लाइमेट और वेजिटेशन के बारे में पढ़ा है। आज जो हमारा टॉपिक है that is wild life in India. As you all know forests are home to a variety of wild life. यानी फॉरेस्ट्स जो होते हैं वो घर होते हैं बहुत सारे किस्मों के जानवरों की। वाइल्ड लाइफ जो है वहाँ पे ही रहती है। वाइल्ड लाइफ का जो सर्वाइवल है वो फॉरेस्ट्स में ही होता है। अब thousands of species of animals जो हैं वो इन फॉरेस्ट्स में रहते हैं, यानी अलग अलग किस्मों के स्पीशीज़। स्पीशीज़ मतलब होता है ग्रुप ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो सिमिलर इंडिविजुअल्स या जीन से आते हैं। बहुत सारे किस्मों के एनिमल्स, अलग अलग जानवर रहते हैं। वैरायटी ऑफ रेप्टाइल्स, एम्फीबियंस होते हैं या मैमल्स होते हैं। Mammals are which produces milk, birds, insects, worms जो इन फॉरेस्ट्स में रहते हैं अलग अलग स्पेसिफाइड प्लेसेस पे इनका ये घर होता है। As you all know the tiger is our national animal. Tiger हमारा नेशनल एनिमल है। It is found in various parts of the country. Gir forest जो गुजरात में है वो घर है एशियाटिक लायंस का। जो एशियाटिक लायंस हैं वो गिर फॉरेस्ट्स में ज़्यादातर होते हैं, पाए जाते हैं। और क्या होता है, आसाम में एलिफेंट्स और वन हॉर्न राइनोसोरस पाए जाते हैं आसाम के फॉरेस्ट्स में। और एलिफेंट्स जो है they are also found in Kerala and Karnataka. यानी अलग अलग स्टेट्स के फॉरेस्ट में अलग अलग जानवर हमें किस्मों के जानवर पाए जाते हैं। केमल्स और वाइल्ड आसेस जो है वो ग्रेट इंडियन डेजर्ट्स में होते हैं या रन ऑफ कच्छ जिसको बोलते हैं वहाँ पे होते हैं रेस्पेक्टिवली। इसके बाद यहाँ पे जो है हमारे इंडिया के फॉरेस्ट्स में वाइल्ड गोट्स पाए जाते हैं, snow leopards, bears Himalayan regions में होते हैं। जो हिमालय के रीजन पहाड़ होते हैं वहाँ पे वो पाए जाते हैं। इसके अलावा बहुत सारे जानवर और भी होते हैं जो हमारी कंट्री में पाए जाते हैं, जैसे monkey, wolf, jackal, cheetah etcetera. India का जो ये बर्ड लाइफ है वो भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। वो इक्वली रिच हैं, जैसे एनिमल लाइफ है वैसे ही बर्ड भी, बर्ड्स भी हमारे कंट्री में बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। Peacock is our national bird. और भी बहुत सारे बर्ड्स हैं जैसे पैरट, पिजन, गीज़, बुलबुल, डक्स, वो हमें पाए यहाँ पे जाते हैं। और भी यहाँ पे बहुत सारी सेवरल बर्ड सेंचुरीज क्रिएट की गई है ताकि बर्ड्स को प्रोटेक्शन मिल गई मिल सके। बर्ड्स इन सेंचुरीज़ में रहते हैं, ये इनका नेचुरल हैबिटेट है। सेंचुरी का मतलब होता है नेचुरल रिजर्वर, यानी जहाँ पे वो पनपते हैं, रहते हैं, उनको प्रोटेक्ट, उनको अपना खाना भी मिलता है और प्रोटेक्शन भी।
ये जो बर्ड्स हैं इनको हंटर्स से इन सेंचुरीज़ में प्रोटेक्शन मिलती है। और भी सेवरल काइंड्स ऑफ स्पीशीज़ हैं, जैसे स्नेक्स हैं इंडिया में, कोबरास, क्रेट्स, वो बहुत इंपॉर्टेंट मतलब रेप्टाइल्स हैं। मगर अब क्या मसला है, cutting due to cutting of trees और हंटिंग बहुत सारी स्पीशीज़ या वाइल्ड लाइफ इंडिया डिक्लाइन हो रही है आहिस्ता आहिस्ता रैपिडली। वो मतलब बहुत जब कटाई बेतहाशा मतलब ये कटिंग ऑफ फॉरेस्ट हो रही है तो ये डिक्लाइन आहिस्ता आहिस्ता कम होते जा रहे हैं। और बहुत सारी स्पीशीज़ जो हैं वो एक्सटिंक्ट हो गए हैं, मतलब यानी नो लॉन्गर, वो अब ज़िंदा नहीं है, वो ख़त्म ही हो गए हैं। अब इन वाइल्ड लाइफ को बचाने के लिए बहुत सारी नेशनल पार्क्स बनाई गई है, सेंचुरीज, बायोस्फीयर, ताकि ये एक सेटअप बन सके, इन ये बच सके, ये जो बर्ड्स हैं हमारे, एनिमल्स हैं हमारे, वो ये सेटअप किए गए हैं इसी लोगों ने या गवर्नमेंट ने ये सेटअप किए हैं ताकि ये इनका रिजर्वर, इनको प्रोटेक्शन मिले। गवर्नमेंट ने बहुत सारे प्रोजेक्ट स्टार्ट किए हैं, जैसे प्रोजेक्ट टाइगर, प्रोजेक्ट एलिफेंट, ताकि इन एनिमल्स को प्रोटेक्शन मिल सके। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ बहुत सारी बनाई गई इंडिया में, जैसे कि आप मैप पे देखोगे कि और हमें अब क्या करना चाहिए, हमें कंट्रीब्यूट, हम लोगों का क्या काम है, अब ये फ़र्ज़ बनता है, हमारी ड्यूटी है कि इस वाइल्ड लाइफ को कंट्री ये प्रिजर्व कर सके, कंजर्व कर सके, ये हमारा कंट्रीब्यूशन सोसाइटी को होना चाहिए। हमें वो चीज़ें खरीदनी नहीं चाहिए जो पार्ट्स ऑफ बॉडी जो मतलब इनकी आ, मतलब ये बनी होती है बोन्स से, फर से, स्किन से या फेदर से, जो भी चीज़ें बर्ड्स या एनिमल्स के बनी हुई होती है चीज़ें, वो हमें मतलब रिफ्यूज़ करनी चाहिए टू बाई। हर साल हम वाइल्ड लाइफ वीक मनाते हैं in the first week of October, ताकि अवेयरनेस क्रिएट हो सके for conserving the habitats of animal kingdom, यानी जो एनिमल किंगडम है वो कैसे कंजर्व रह सके। हमारे यहाँ माइग्रेटरी बर्ड्स भी आते हैं, जैसे duck, pintail duck, curlews, flamingo, और वो माइग्रेट करते हैं सीज मतलब विंटर्स में, सीजन्स में हर साल। इसी तरह ये जो बर्ड्स हैं, हमारी ये ड्यूटी है कि इनको एक प्रोटेक्शन मिल सके हमारी तरफ से। जैसे ही फॉरेस्ट्स इतने इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, तब जब हम इन जंगलों को बचाएंगे तभी हमारा जो है ये वाइल्ड लाइफ है या बर्ड लाइफ है ये तभी बच सकते हैं। फॉरेस्ट्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा फंक्शंस करते हैं, बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। और जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया, फॉरेस्ट्स हमें टिम्बर देते हैं, फर्नीचर देते हैं, फ्यूल, मेडिसिनल प्लांट, हर्ब्स देते हैं, और भी बहुत सारे। ये जो है फॉरेस्ट, ये नेचुरल हैबिटेट है वाइल्ड लाइफ का, यानी जानवरों का ये घर है। तो हमें क्या चाहिए, इन जंगलों को, फॉरेस्ट्स को बचाना चाहिए ताकि हमारी वाइल्ड लाइफ भी कंजर्व हो सके। नेचुरल वेजिटेशन जो है वो आजकल के लोग बहुत बेतहाशा मतलब बहुत ज़्यादा डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। ये जो रेकलेस कटिंग ऑफ ट्रीज़ हो रही है, इसके हमें क्या करना चाहिए? We should plant more trees to protect these forests या वाइल्ड लाइफ को बचाने के लिए हमें बहुत सारी ट्रीज़ लगानी चाहिए और लोगों को अवेयरनेस देनी चाहिए कि इम्पोर्टेंस ऑफ ट्रीज़ यानी इम्पोर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट्स कितनी है, हमें कितने फ़ायदे हैं फॉरेस्ट्स से। इसके लिए बहुत स्पेशल प्रोग्राम्स हैं, जैसे वन महोत्सव डे होता है, जिसमें बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं ताकि हम अपनी अर्थ को ग्रीन रख सकें। वन महोत्सव जो ऐसा दिन है which involves more people in making our earth green यानी ये वाइल्ड लाइफ पूरी तरह से डिपेंड होती है ताकि ये जो जानवर होते हैं ये इसी में रहते हैं, इनका गुज़र बसर जो इन जानवरों को होता है वाइल्ड लाइफ का होता है, ये इसी पे होता है सारा गुज़र बसर इनका। सो, हमें क्या करना चाहिए? इन फॉरेस्ट्स को बचाना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज़ लगानी चाहिए और जो ये हमारे एनिमल्स हैं, बर्ड्स हैं, इनको प्रोटेक्शन हमें इसके लिए नेशनल पार्क्स जो हमारे हैं या सेंचुरीज़ हैं या रिजर्वर्स हैं हमारे पास, इनमें इनको रखना चाहिए और हमें इन जानवर को बचाना चाहिए, इनको मारना नहीं चाहिए और जो इनकी खालें होती हैं जिनसे चीज़ें बनती हैं उनको ख़रीदना नहीं चाहिए ताकि मतलब ये जो है हमारे जानवर ये इस पोजीशन पे ना पहुँचे ताकि वो एक्सटिंक्ट हो जाए या ख़त्म ही इस दुनिया से हो जाए। बहुत सारी स्पीशीज़ एक्सटिंक्ट हो चुके हैं जो मतलब जिनके नाम भी हमें हमें अब नहीं पता है, क्योंकि उसके ज़िम्मेदार हम लोग होते हैं ताकि मतलब क्योंकि हम इनको इनको मार डालते हैं या ये ये बेचारे आराम मतलब ये इन ये ख़तरे में पड़ गए हैं, एंडेंजर्ड स्पीशीज़ बन गए हैं। इसी ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम वाइल्ड लाइफ को और फॉरेस्ट फॉरेस्ट्स को बचाए, अपने फॉरेस्ट्स को हम जो हमें ऑक्सीजन देता है, जिसकी जिसकी वजह से हम ज़िंदा है, जो ऑक्सीजन रिलीज़ करता है, जिसकी वजह से हम ब्रीथ कर सकें, हमें इन फॉरेस्ट्स को बचाना चाहिए और फॉरेस्ट्स को इन जानवरों के लिए रखना चाहिए क्योंकि ये फॉरेस्ट जो है इनके घर है। और ये जो ये जो फॉरेस्ट्स होते हैं, इनके ट्रीज़ होते हैं, वो हमारी सॉइल को भी बचाते हैं, बाइंड रखते हैं। My dear students, I hope you understand. This is all for today. अल्लाह हाफिज़।